हेलो एवरीवन, आज के लेसन में हम लेसन सुनामी के समरी को डिस्कस करेंगे, उसके बाद कुछ मेन पॉइंट्स और लास्ट में हम बहुत सारे वर्ड मीनिंग्स को की हिंदी भी जानेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जिसके नाम सजेस्ट करा सुनामी, तो इसका यानी कि सुनामी से कुछ लेने देना है, कुछ लेने देना नहीं, पूरा जो स्टोरी है वो सुनामी बेस्ड है। इसमें कुछ और कहानियाँ हैं कि कैसे सुनामी ने बहुत सारे लोगों को अफेक्ट किया। तो ये कहानी शुरू होती है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में। So in the Andaman and Nicobar Islands several tragic stories unfolded during a devastating event. तो ये कहानी शुरुआत होती है अंडमान निकोबार आइलैंड में, जब ये बहुत सारी ट्रैजिक स्टोरीज, ट्रैजिक बोले तो बहुत ही, अ, किसी का बहुत ज़्यादा बुरा होना, सो उसको बोलते हैं tragic stories unfolded during a devastating event. तो एक, एक इवेंट है, अब वो कौन सा इवेंट है आगे जानेंगे, जिसमें कि सुनामी आई थी और वहाँ पे बहुत सारे जो लोग अफेक्ट हुए थे उनकी ये स्टोरीज है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं इग्नेशियस से। Ignatius was a cooperative society manager in Katchal. तो कैचल एक जगह है और इग्नेशियस वहाँ का कोऑपरेटिव सोसाइटी मैनेजर था। He and his family experienced a powerful earthquake followed by rising sea waves. उसने और मतलब कि उसकी फैमिली ने बहुत ही भयंकर अर्थक्वेक यानी कि भूकंप एक्सपीरियंस किया, और भूकंप के बाद फिर जो सी वेव्स, जो सम, अ, जो लहरें होती हैं, बहुत ही ऊँची लहरें उसके बाद आई। अब उस लहर में क्या हुआ, sadly some of the family members were swept away, और उस सी वेव्स में उसके जो फैमिली मेंबर्स थे कुछ बह गए। And they were left with only a few surviving children. और वो उनमें से उनकी फैमिली में कौन कौन बचा, कुछ बच्चे बचे। दूसरी स्टोरी है Sanjeev, a police man on Katchal island. Katchal island की हम बात करें तो संजीव है वो क्या है, पुलिस मैन है। मैनेज टू सेव हिमसेल्फ, उन्होंने अपने आप को बचा लिया। His wife and his baby daughter from the waves, उन्होंने अपने आप को, अपनी वाइफ को, अपनी बेबी को, बेबी डॉटर को लहरों से बचा लिया। However, he lost his life while trying to rescue someone else. पर उन्होंने अपनी लाइफ खो दी। क्यों? क्योंकि वो दूसरों को बचा रहे थे। फिर 13 year old मेघना was also caught in the tsunami with her parents and many others. 13 साल की मेघना भी फंस गई सुनामी में अपने पेरेंट्स के साथ और बाकी लोगों के साथ वहाँ पे फंस गई थी। After floating in the sea for 2 days, अब वो समुद्र में दो दिन तक तैरती रही। She miraculously survived and was found on the shore और वो जादुई तरीके से बची क्योंकि वो दो दिन तक तैर रही थी किसी चीज़ की हेल्प से और वो बच गई, सर्वाइव कर गई। और वो कहाँ पे मिली? शोर पे, जो किनारा होता है समुद्र का। Similarly Almas Javed, a ten year old girl, Almas Javed जो दस साल की लड़की है, फेस अ टेरिफाइंग ऑर्डियल, उसने भी फेस किया टेरिफाइंग ऑर्डियल। टेरिफाइंग का मतलब बहुत ही भयंकर, और ऑर्डियल का मतलब होता है जब कोई कठिन सिचुएशन होती है, परिस्थिति, उसको ऑर्डियल बोलते हैं। She and her family were visiting Nancowry Island for Christmas when the tsunami struck. वो नॉन काउरी आइलैंड जा रहे थे क्रिसमस के लिए जब सुनामी आई। Her father and grandfather were swept away, उनके पापा और जो ग्रैंडफादर थे वो लहरों के साथ चले गए। While trying to save others, वो बाकी को बचाने के चक्कर में उनके फादर और ग्रैंडफादर लहरों में चले गए। Almas ended up floating on a piece of wood until she was rescued. तो वो भी लकड़ी का जो एक टुकड़ा होता है उस पर वो तैरती रही और फाइनली उसको बचा लिया गया और उसको बचाने के बाद उसको हॉस्पिटल ले जाया गया। अब एक दूसरी स्टोरी है, in contrast a story from Thailand tells of the Smith Smith family's miraculous escape from the tsunami. अभी थाईलैंड की स्टोरी है, वहाँ पे क्या हुआ, स्मिथ फैमिली, स्मिथ फैमिली बची। एस्केप का मतलब होता है बचना, वो सुनामी में बच गए। टिली स्मिथ, ये दस साल की एक लड़की है, remembered a geography lesson about tsunami just before the disaster struck. तो जो टिली स्मिथ ने जब ये सुनामी आई उसे कुछ दिन पहले उसने सुनामी के बारे में अपनी ज्योग्राफी के लेसन में पढ़ा था, उनके भूगोल के लेसन में पढ़ा था। She recognise the warning signs, और उसने जो वार्निंग साइन होता है सुनामी के आने से पहले की जो चीज़ें होती हैं आसपास, उसने भांप लिया। And urged her family to safety, और उसने अपनी फैमिली को बोला सेफ्टी में जाने के लिए क्योंकि उसने भांप लिया था। Ultimately saving their lives and the lives of others, उसने अपनी तो जान बचाई, उसके साथ साथ उन्होंने टिली ने अपने दूसरे लोग की भी जान बचाई। Animals also seemed to sense the impending danger before the tsunami hit. और जो जानवर होते हैं उनके पास ऐसी सेंस होती है, वो ये पता कर लेते हैं कि सुनामी कब आया, जब सुनामी आने वाली है वो पता कर लेते हैं, भूकंप आने वाले पता कर लेते हैं उनके बिहेवियर की वजह से। Many fled to higher ground avoiding harm. बहुत सारे जानवर हायर जो ऊंचा प्लेस पे चले गए वो।
This instinctive behaviour, instinctive का मतलब होता है जो अंदर की जो बिहेवियर है, यानी कि भाप लेना, of animals is believed by some to be a sixth sense that helps them detect natural disasters before humans can perceive them. तो ऐसा माना जाता है कि जो जानवर हैं उनमें सिक्स सेंस होता है जो इंसान में नहीं है, क्योंकि हमें पता कब चलता है, जब भूकंप आ गया होता है या सुनामी आ गई तो उसके बाद हमें पता चलता है, पर जानवरों को पहले ही पता चल जाता है, चाहे वो पक्षी हो चाहे वो एनिमल्स हो, जानवर हो। Despite the devastation caused by the tsunami, stories of survival, quick thinking, and animal instincts remind us of the resilience and interconnectedness of life during such catastrophic events. इतने डेवास्टेशन, इतने विध्वंस के बाद, इतने सारी स्टोरी सुनने के बाद, सर्वाइवल स्टोरी सुनने के बाद कि लोगों ने अपनी जान कैसे बचाई, क्विक थिंकिंग की उन्होंने उस टाइम कैसे सोचा, और जो एनिमल, जो जानवर थे वो हमें ये बताते कि जो रेजिलियंस है, रेजिलियंस का मतलब होता है जब कोई कठिन परिस्थिति होती है उसमें आप किस तरह से एक्शन लेते हैं। और इस कैटास्ट्रॉफिक इवेंट्स में, कैटास्ट्रॉफिक का मतलब है बहुत ही विध्वंसकारी इवेंट्स में। तो ये थी स्टोरी। अब इस लेसन के हम कुछ मेन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। तो अगर हम अंडमान निकोबार आइलैंड की बात करें तो वहाँ पे कौन-कौन से स्टोरीज निकल के आई। इग्नेशियस ने अर्थक्वेक को एक्सपीरियंस किया, भूकंप को एक्सपीरियंस किया, उसके बाद सुनामी को एक्सपीरियंस किया, कहाँ पे, कैचल में, जिससे क्या हुआ, उसकी फैमिली मेम्बर्स की जान चली गई। संजीव जो कि पुलिसमैन था, उसने अपनी फैमिली की तो जान बचाई, पर वो उसकी जान वो नहीं बचा पाया। दूसरे की जान बचाते, बचाने के चक्कर में उन्होंने अपनी लाइफ खो दी। फिर मेघना, मेघना कैसे बची, वो दो दिन तक जो लकड़ी का दरवाज़ा होता है उस पर वो तैरती रही, वो बच गई। अलमस जावेद एक दस साल की लड़की थी, लॉस्ट, उन्हें बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स को सुनामी में खो दिया। फिर एक टिली स्मिथ की कहानी हमने सुनी, कहाँ से, थाईलैंड से। वो दस साल की लड़की थी और उसने साइन पहचान लिया कि कुछ सुनामी आने वाला है, यानी कुछ भयंकर होने वाला है। क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी लेसन के कारण। शी वार्न्ड हर फैमिली, उसने अपनी फैमिली को वार्न किया, एंड एस्केप्ड टू सेफ्टी, और वो अच्छी, अ, सेफ जगह पे चले गए। अवॉइडिंग द डेडली वेव्स, वहाँ तक चले गए वो जहाँ तक लहर ना पहुँच पाए। The Smiths later met other tourists who had lost family members but were saved due to Tilly's warning. उसके बाद जो स्मिथ फैमिली थी वो बाकी टूरिस्ट से भी मिले और उनसे मिले जिन्होंने अपनी फैमिली मेम्बर्स को खो दिया था।
और जो लोग बच गए थे, क्यों बचे थे? क्योंकि टिल्ली ने उनको वार्निंग दिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है। अब हम बात करते हैं एनिमल बिहेवियर पे। तो जो एनिमल्स होते हैं, जानवर होते हैं, वो अनयूजुअल बिहेवियर करते हैं। जब भी कोई भूकंप आने वाला होता है या फिर सुनामी आने वाली होती है तो उनके बिहेवियर में कुछ चेंजेस होता है। अगर जानवर है तो वो ऊँचे जगह पे जाने की कोशिश करेंगे, अगर वो बर्ड्स है तो वो बहुत ज़्यादा शोर मचाएंगे। तो वो क्या करते हैं, वो हायर ग्राउंड्स की तरफ चले जाते हैं, जो एरिया हाई हो। और shelters before the tsunami struck, tsunami आने से पहले वो ये काम कर लेते हैं। आई विटनेस रिपोर्टेड एलिफेंट स्क्रीमिंग, और जो लोग वहाँ पे थे आई विटनेस, उन्होंने ये बताया कि जो हाथी थे वो चिल्ला रहे थे, और जो डॉग्स थे उन्होंने बाहर जाना रिफ्यूज़ कर दिया था, वो बाहर नहीं आ रहे थे। और जो ज़ू में जो जानवर थे, जो, अ, चिड़ियाघर में जो जानवर थे, वो अपने शेल्टर के अंदर छुपे हुए थे जहाँ पे वो रहते। Many animals survived the tsunami, जो बहुत सारे जानवर थे उन्होंने सुनामी में वो बच गए। सजेस्टिंग, ये सजेस्ट करता है कि उनके पास सिक्स्थ सेंस है। हमारे पास पांच सेंसेस होती हैं, जैसे देखना, सुनना या सूंघना, अ, छूना या फिर टेस्ट करना, ये हमारे पांच सेंस होती हैं। उनके पास सिक्स सेंस है जो हमारे पास नहीं है। इससे पता चलता है कि उनके पास हमसे ज़्यादा, अ, सेंस करने की क्षमता है, स्पेशली नेचुरल डिजास्टर्स को, जो प्राकृतिक आपदा होता है। कुछ वर्ड मीनिंग्स को हम देखते हैं। आर्किपेलागो का मतलब होता है द्वीप समूह। कोऑपरेटिव सोसाइटी का मतलब होता है जो सहकारी समिति होती है। फिर ट्रेमर्स, ट्रेमर्स का मतलब होता है झटके। रिसीड का मतलब होता है पीछे हटना। रश्ड का मतलब होता है जल्दी में। हिस्टेरिकल का मत, मतलब होता है यानी कि थोड़ा सा पागल टाइप का हो जाना, उसको बोलते हैं हिस्टेरिकल, यानी कि आप बहुत ज़्यादा ओवरली इमोशनल हो चुके हो, बहुत ज़्यादा ही भावना प्रकट कर रहे हो आप, या फिर आप अनकंट्रोलेबली एक्साइटेड हो, आपकी जो एक्साइटमेंट है ना उसकी कोई सीमा नहीं है। फिर है फोरवार्डनेस का मतलब होता है पूर्व सूचित। स्लैम्ड का मतलब होता है जड़ से मारना। इंटाइज्ड का मतलब होता है प्रलोभन, किसी को, अ, अट्रैक्ट करना, किसी को कुछ दिखा के अट्रैक्ट करने को बोलते हैं इंटाइज्ड। पेरिश्ड का मतलब होता है नष्ट हो जाना। ट्रिगर्ड का मतलब होता है शुरू करना। वर्लपूल्स का मतलब होता है घूर्णीमुखी, यानी कि जो वर्लपूल जो पानी में इस टाइप का जो स्ट्रक्चर बनाता है, पैटर्न बनाता है, उसको बोलते हैं वर्लपूल। पानी में गो-, गोल गोल वो घूमता है। फिर है ज्योग्राफी लेसन यानी कि भूगोल का पाठ। उसके बाद है हमारा टेरिफाइंग यानी कि भयानक। सर्ज का मतलब है बड़ी मात्रा में बढ़ना। आई विटनेस का मतलब है साक्षी, वो लोग जिन्होंने किसी इवेंट को देखा हो। वाइब्रेशन का मतलब होता है कंपन, यहाँ पे तलवार ये तो रॉन्ग है, इसको बोलते हैं ना, अम, कंपन। परसीव्ड का मतलब होता है अनुभव किया।
बफलोज भैंसें। कारकैसिस का मतलब होता है शव, डेड बॉडीज। कारकेसिस। सेंस का मतलब होता है अनुभूति। एंटाइज्ड प्रलोभन देना, किसको अट्रैक्ट करना, ये हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं। कडलोर है ये, तमिलनाडु में एक शहर है। अनहार्म्ड अछूता, यानी कि जिसको कोई इंजरी ना नहीं हुई हो। विथस्टूड का मतलब होता है सहना। एंटाइस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहले। ऑर्फन का मतलब होता है अनाथ। ट्रॉमेटाइज का मतलब होता है गंभीर रूप से प्रभावित होना। आई विटनेस को हम डिस्कस कर चुके हैं। फॉर्म का मतलब होता है बुलबुला या बुबला लिखा है, सॉरी फॉर दैट, इसका मतलब है बुलबुला। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Bye bye everyone.